हेलो ब्यूटीफुल फैमिली, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आई होप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे। मौसम बदल, लेकिन इस बदलते मौसम में बच्चे की हेल्थ से थोड़ा सा परेशान होंगे।
रहा है।
जब बड़े ही फेल हो जाते हैं इस बदलते हुए मौसम की वजह से, जैसे कि अभी जैसे ही मौसम सर्दी जुकाम इस तरीके की प्रॉब्लम हो गई, क्योंकि जब मौसम बदलता है तो ये दिक्कतें को थोड़ा बदलते मौसम के लिए एडजस्ट होने में टाइम लग जाता है।
मुझे भी चेंज हुआ। बॉडी हो ही जाता
अब बदला है मौसम तो धीरे धीरे बॉडी उसमें एडजस्ट होना शुरू कर देगी। जैसे कि अभी मुझे भी सर्दी जुकाम खांसी वगैरह थोड़ा बेटर फील कर रही हूँ, इसीलिए आप लोगों के लिए वीडियो लेकर प्रकट हो।
हो रखा है।
आज के इस वीडियो का टॉपिक होने वाला है, जैसे कि अभी मौसम चेंज हो गया है तो आप देख रहे होगे कि बच्चों को कफ जमा हो गया है, छाती में गड़-गड़ की टाइप की आवाज़ें आती हैं जब बच्चा दूध पीता है, सोता है, बच्चा मुंह से सांस लेता है और छाती में ऐसा लगता है जब बच्चा खांसता है तो एकदम घड़-घड़ अजीब सी आवाज़ें आती है।
फ्रेंड्स
ऐसा मतलब फील होता है कि बच्चे की छाती में कुछ जमा हो गया है, कफ वगैरह जम गया है। तो इस तरीके की प्रॉब्लम को आप कैसे ख़त्म करोगे, इसके लिए एक बहुत ही ईजी ट्रिक मैं आपको बताने आई हूँ। ये मैं डिस्कस करूंगी ज़ीरो से सिक्स मंथ तक के लिए, सिक्स मंथ से ट्वेल्व मंथ तक के लिए कि आपको क्या करना चाहिए जब बच्चे की छाती में बलगम जमा हो जाता है, कफ जमा हो जाता है, बच्चे की छाती आप कह लो कि जकड़ जाती है। तो वही आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो मेरा नाम है रेशु, एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आज की इस नई वीडियो में। आप देख रहे हो Reshu's baby care YouTube channel. चलिए जानते हैं फिर। तो फ्रेंड्स, जो मैं उपाय शेयर करने वाली हूँ वो बहुत इजी है, आपकी किचन में अवेलेबल होती है वो, आप उसको डेली यूज़ भी करते हो अपने खाने पीने में। तो वो है थोड़ा सा ऑयल ले लेना है सरसों का, उसमें दो कली आपको लहसुन की काट कर डाल देनी है। आप चाहे तो उसमें थोड़ी सी ऑयल में अजवाइन भी डाल सकते हो। इसको आपको गैस पर अच्छे तरीके से पका लेना है जब तक वो लहसुन एकदम अच्छे तरीके से उसमें पक नहीं जाता, ब्लैक नहीं पड़ जाता। अब उसको आप छान कर रख लीजिए नॉर्मल टेम्परेचर का जब वो हो जाता है। तो सोने से पहले छाती पर रब करना है, बच्चे की हथेलियों पर रब करना है और पैरों के तलवों पर भी रब करना है अच्छे तरीके से, और थोड़ा सा सर पर भी लगाकर रात में आप छोड़ दीजिए। आप देखेंगे कि बच्चे को सर्दी जुकाम की जो दिक्कत है, खांसी की दिक्कत है, उसमें तो आराम मिलेगा ही, साथ में जो छाती में कफ जमा हुआ है उसमें भी आराम मिलेगा। ठीक है, तो आप ये जीरो से छः महीने के बच्चे के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। ठीक है, तो ये कर लीजिए। अब बात करते हैं छः महीने से लेके बारह महीने तक के बच्चों के लिए। तो उसमें आपको क्या करना है, एक लहसुन की कली को डायरेक्ट गैस फ्लेम पर भूंज लेना है, उसको हल्का सा आग में कर लेना है। ठीक है, अब उसको अच्छे तरीके से आपको कुचल कर एक पेस्ट टाइप का बना लेना है। ठीक है, महीन। अब उसमें एक चम्मच आपको शहद ऐड करना है। अच्छे से मिक्सअप बनाकर आप इसका रख लीजिए। को आपको अपने बच्चे को छः महीने के बाद दिन में दो बार देना है। दिन में दो बार कितना, एक चौथाई चम्मच, आधी चम्मच से भी कम, ये आपको बच्चे को दिन में दो बार देना है, सुबह और शाम। देकर देखिए और फिर मुझे बताइए आप कमेंट्स में।
कैसे आराम मिलता है चुटकियों में, ठीक है। तो ये टिप्स आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बच्चे को एज अ जो हम हनी यूज़ कर रहे हैं वो एज अ दवाई के रूप में हम उसको यूज़ कर रहे हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। बच्चे को जब आप कोई भी ऐसी कोई मेडिसिन भी देते हो तो उसमें भी हनी होता है, तो एज अ मेडिसिन हम बच्चे को हनी का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो आप ये देकर देखिए बच्चे का कफ जो जमा हुआ है छाती में वो निकल जाएगा। अब जैसे कि अगर आपका बच्चा एक साल से बड़ा हो गया है तो फिर आप उसको यही सेम मिक्सचर आधा आधा चम्मच दो बार दे सकते हो, बस इतना सा आपको करना है, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा कारगर रहेगा बच्चे की छाती में जमे हुए कफ को निकालने के लिए। तो आई होप इस टिप से आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। प्लीज़ कमेंट्स में अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। आप कमेंट्स में ज़रूर शेयर करें किस टॉपिक पर और आप वीडियो चाहते हो। Bye bye, thank you.